तो फाइनली मेरे कॉलेज के यानी दीपसार दीपसू के फॉर्म रिलीज़ हो चुके हैं। मैं इसके ऊपर पाँच साल से वीडियो बनाता हुआ आ रहा हूँ। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है जहाँ पर मैं सन दो हज़ार अट्ठारह से वीडियो बनाते हुए आ रहा हूँ अपने कॉलेज के ऊपर, और मैंने वहाँ पर काफ़ी सारी कट ऑफ भी एक्सप्लेन की हुई है। अगर आपका मन करे तो आप देख लेना। तो यहाँ पर जो प्रोस्पेक्टस रिलीज़ हुआ है उसके अंदर डेट ऑफ एडमिशन की आ गई, यानी आप फॉर्म कब भर सकते हैं, बाईस तारीख को, यानी परसों से आप फॉर्म भर सकते हो। और सोलह तारीख को आपको लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, और उसकी मेरिट लिस्ट आएगी चौबीस तारीख की, और जो डेट ऑफ एडमिशन है वो है तीन तारीख का। तो यहाँ पर यही प्रोसेस रहने वाला है। और तीन तारीख का ये मतलब नहीं कि आपका एडमिशन उसी दिन हो जाएगा। तीन तारीख को आपकी काउंसलिंग की डेट्स आएंगी, उसके बाद आपकी एक दो हफ्ते आपकी काउंसलिंग चलेगी। लास्ट ईयर क्या हुआ, नवंबर तक काउंसलिंग गई थी, और मैंने उस टाइम तो हमारे हॉलीडेज चल रहे थे, तो मैंने घर से आके बच्चों की ऑफलाइन काउंसलिंग करवाई थी, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों ने फॉर्म में दिक्कत करवा दी थी, काउंसलिंग के फॉर्म में दिक्कत हो गई थी। तो अगर आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत हो, पहले तो ये है कि मैं वीडियो बनाऊँगा, उसके बाद ही आपको फॉर्म भरना है। तो अगर आपके बाई चांस फिर भी एक दो दिन बाद अगर आप वीडियो देख रहे हो और आपके फॉर्म में कोई दिक्कत हो गई है, तो आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर सिर्फ आपको मैसेज करना है, अपना नाम, आप किस स्टेट से हो, आपकी पीसीबी परसेंटेज क्या है, आपकी कैटेगरी क्या है। उसके बाद आपकी जो दिक्कत होगी वो आप मुझसे कह देना, मैं यहाँ से फॉरवर्ड कर दूंगा और यहाँ से आपके घर बैठे बैठे आपका फॉर्म सही हो जाएगा। तो आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। यानी बी फार्मा, लेटरल एंट्री और जो मास्टर्स के कोर्सेज हैं, M pharma, M B A, M P H, M P A, M P T, उनके तीन तारीख को फॉर्म यहाँ पर रिलीज़ होने वाले हैं। तो अगर मुझे पता है यहाँ पर सीबीएसई का जो रिजल्ट आया, काफ़ी सारे बच्चों के कम मार्क्स आए होंगे, काफ़ी के अच्छे मार्क्स आए होंगे। तो अगर आपकी परसेंटेज कम आई है या फिर नॉर्मल है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब तक मैं आपके साथ हूँ तो आपको एडमिशन की टेंशन बिल्कुल भी लेने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने ऐसे बच्चे भी देखे हैं जिनकी परसेंटेज अच्छी होती है, लेकिन मैंने उनको कैंपस से रोते हुए जाते हुए देखा है, क्योंकि उन्होंने कभी फॉर्म में गलती कर दी, कभी काउंसलिंग के फॉर्म में गलती कर दी। तो वो गलती मैं आपसे नहीं होने दूंगा। मैं आपकी पूरी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक काउंसलिंग करवाऊँगा। लेकिन ये नंबर पर सिर्फ वही बच्चे मैसेज करें जो दीपसार में एडमिशन लेने के लिए चाहते हैं, और नॉन दिल्ली वाले जिनके नाइन्टी परसेंट से कम है वो बिल्कुल भी मैसेज ना करें, क्योंकि नाइन्टी परसेंट से एक परसेंट बच्चे का भी यहाँ पर एडमिशन नहीं होने वाला है। चाहे वो डिफेंस कोटी कैटेगरी का हो तो बात अलग है, लेकिन उसके अलावा जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी इनका नाइन्टी परसेंट से कम में एडमिशन नहीं होगा। तो नॉन दिल्ली वाले बिल्कुल भी मैसेज ना करें। लेकिन अगर आप दिल्ली से हो और आपके सेवेंटी परसेंट से ऊपर हैं तो आप मुझे आराम से मैसेज कर सकते हो। मैं आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक गाइड करूंगा। और मैंने यहाँ पर एक टीम बनाई हुई है दीपसार, जो फर्स्ट ईयर के लास्ट ईयर जिनके मैंने एडमिशन करवाए थे दीपसरू में, तो उनकी मैंने टीम बनाई हुई है, वो भी आपको गाइड करेंगे। तो अगर आप मुझसे मिलना चाहते हो, आज तो नहीं, आज तो दीपसरू का जो बोर्ड जो बोर्ड रूम है वहाँ पर आज मीटिंग है, शायद वो मीटिंग शाम तक चले, तो आज तो मैं आपसे मिल नहीं पाऊँगा। तो अगर आप मंडे को आप मुझसे मिलना चाहते हो तो आप मुझसे कैंपस में आके मिल सकते हो, वहाँ पर मैं आपको गाइड करूँगा कि कैसे आपका यहाँ पर आराम से एडमिशन हो सकता है।
तो यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर की पहले बात कर लेते हैं। फीस स्ट्रक्चर काफ़ी सारे बच्चों को क्लियर नहीं होता है। जब मैंने लास्ट ईयर एडमिशन करवाए थे, यानी काउंसलिंग करवाई थी बच्चों की ऑफलाइन, तो वहाँ पर मैंने देखा कि एडमिशन होने के बाद बच्चों ने मुझसे फिर भी यही सवाल पूछा कि भैया यहाँ पर जो B Pharma की फ़ीस है वो पूरे साल की छप्पन हज़ार रुपये है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको फीस स्ट्रक्चर थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। पहला तो यह है कि जो डी फार्मा होता है वो होता है आपका ईयर वाइज, यानी आपको उसमें एक साल में सिर्फ एक बार फीस भरनी होती है। कितनी भरनी होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको सिर्फ छत्तीस हज़ार रुपये भरनी है, एक साल की फीस छत्तीस हज़ार रुपये है, ठीक है। अब जो डी एम एल टी है, B Pharma है, बी पी टी है, बी एम एल टी है, B Pharma आयुर्वेदा है, इन सब की जो फीस जाती है वो सेमेस्टर वाइज जाती है, यानी एक साल के अंदर दो सेमेस्टर होते हैं, तो दो सेमेस्टर के हिसाब लगाया जाए तो आपको छः छः महीने में हर बार फीस भरनी होती है। अब कितनी फ़ीस भरनी होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। जब आपका एडमिशन होगा तो आपको छप्पन हज़ार रुपये भरनी होगी और डी एम एल टी में आपको चौंतीस हज़ार रुपये भरनी, छत्तीस हज़ार रुपये भरनी होगी। तो ये आपकी एक सेमेस्टर की फ़ीस होगी। उसके बाद जब छः महीने ख़त्म हो जाएंगे, आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे एक सेमेस्टर के, उसके बाद आपको डी एम एल टी वालों को चौदह हज़ार रुपये भरनी होगी और जो B Pharma वालों को हैं उनको चौंतीस हज़ार रुपये भरनी होगी। तो आपकी जो B Pharma वाले हैं उनकी अप्रोक्स फीस हो जाती है आपकी छियानवे हज़ार रुपये, और जो डी एम एल टी वाली हैं वो आप कैलकुलेट कर लेना। उसके बाद जो एम फार्मा है इनसे की तो आप फीस समझ गए हो, इनका भी सेमेस्टर वाइज सिस्टम ही होता है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर दीपसरू में स्कॉलरशिप का क्या सीन है। जब तक आपके एडमिशन होंगे उतने हर साल की बात है ये कि बच्चे जो होते हैं, जो मेरे जूनियर होते हैं जिनकी मैं काउंसलिंग करता हूँ, उनका फॉर्म तो मैं भरवा देता हूँ किसी तरह स्कॉलरशिप का, लेकिन जब ज़्यादा ही लेट हो जाता है, जिस तरह लास्ट ईयर काफ़ी लेट हुआ, बच्चों के स्कॉलरशिप के फॉर्म भरे ही नहीं गए। आप चाहे दीपसा, आप चाहे जर्नल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, ईडब्ल्यूएस हो, सबके यहाँ पर स्कॉलरशिप के फॉर्म निकलते हैं, लेकिन आपका एडमिशन इतना लेट हो जाता है तो उससे पहले ही आपको फॉर्म भरना होगा। तो आप मुझसे व्हाट्सएप पर जानकारी ले सकते हैं, आपको, आपको फ़ोन नंबर तो सामने दिखाई दे रहा होगा। और दूसरी बात यह है, कोई दिपसार में और दीपसरू में क्या रूल है कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको यूनिवर्सिटी उनकी जो पूरे सेमेस्टर की फ़ीस होती है वो खुद भरती है। लिटरली ये सीन होता है, जो मेरे जूनियर हैं वो ये स्कीम अवेल कर रहे हैं और उनको पता होता है कि यहाँ पर कैसे स्कॉलरशिप लेनी है। तो अगर आप चाहते हो कि आप अपनी सेमेस्टर की फ़ीस खुद ना भरो, आपकी यूनिवर्सिटी आपकी फ़ीस भरे, तो आप मुझसे वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपको गाइड करूँगा कि कैसे आपको क्या-क्या प्रोसेस करना है। और स्कॉलरशिप के लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब फॉर्म निकलेंगे उससे पहले ही हम यहाँ पर भर देंगे। मुझे पता होता है कि किसके यहाँ पर एडमिशन होने वाला है, किसका नहीं होने वाला है। चार पाँच साल से एडमिशन देने का इतना एक्सपीरियंस तो हो ही गया है। अब बात करते हैं यहाँ पर कितनी कितनी सीट हैं दिपसार में, दीपसरू में। आप काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होंगे, दिपसार है दीपसरू है, तो मैं आपको बता दूं कि आपको फॉर्म दो नहीं भरने हैं, सिर्फ आपको एक ही फॉर्म भरना है। दीपसरू का जो आएगा उसके थ्रू ही आपका दिपसार में एडमिशन होगा। दोनों का एडमिशन सिर्फ एक के फॉर्म के थ्रू होगा। और अगर आप एक फॉर्म भर देते हो B Pharma के लिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका B Pharma में नहीं आएगा, आपका डी फार्मा में आ सकता है, तो आपको दो फॉर्म भरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ एक ही फॉर्म भरना है। हर साल मैं बस बताते हुए आ रहा हूँ, मैंने जो प्लेलिस्ट नीचे लगाई हुई है, आप वो मेरी प्लेलिस्ट लिख लेना दिपसार दीपसरू की, उसमें मैं हर साल बताते हुए आया हूँ कि आपको यहाँ पर ऐसा नहीं करना है। अब बहुत ज़्यादा केयरलेस हो जाएंगे कि अब तो यहाँ पर सौ सीट है, आराम से एडमिशन हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
आपको क्या करना है, आपको अपनी कैटेगरी के हिसाब से देखना है। जनरल में 41 सीट्स हैं, एससी में 12 सीट हैं, एसटी में 6 सीट हैं, ओबीसी में 22 सीट हैं और जो ईडब्ल्यूएस है उसमें 8 सीट हैं। तो ऐसे आपको देखना है, ये नहीं कि आप 100 सीट है तो उसका मतलब आपका एडमिशन हो जाएगा। जो जहाँ सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है वो आती है आपको नॉन दिल्ली वालों को। नॉन दिल्ली वालों के लिए जहाँ पर जनरल में 11 सीट है और एससी में 2 सीट है, एसटी में 1 सीट है और ईडब्ल्यूएस में 1 सीट है और डिफेंस में 5 सीट है। ठीक है भाई, ये यहाँ पर हमारा क्लियर हो गया। उसके बाद लेटरल एंट्री का अभी नहीं देख रहे हैं, इसके फॉर्म 3 तारीख से आएंगे, बाद में देखेंगे। और जो डिप्लोमा इन फार्मेसी है उसके देखो 120 सीट है, यहाँ पर जनरल के लिए 49 सीट है, ओ बी एस सी के लिए 15 है और एस टी के लिए 7 है और ओ बी सी के लिए 26 सीट है। और यहाँ पर ई डब्ल्यू एस के लिए 10 सीट है और जनरल के लिए यहाँ पर और नॉन दिल्ली जनरल के लिए 13 सीट है। बाकी आप सीट देख लेना। तो यहाँ पर अब ये हो गया। अब उसके बाद करते हैं दीप्सरू की, यानी S P S. S P S का मतलब होता है स्कूल ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज, तो दीप्सरू ही बोलते हैं इसको। तो यहाँ पर 60 सीट है, उसमें 24 सीट जनरल की है, 7 एस सी की है, एस टी की है, 14 है, ये है। तो आप ये देख लेना, हिसाब लगा लेना, इसका फीस स्ट्रक्चर देख लेना आप कि मतलब सीट कैसी है इसकी। तो यहाँ पर आयुर्वेदा की भी मेंशन की हुई है। तो मैं अब आपको दिखा देता हूँ थोड़ी सी की फिजियोथेरेपी में आप यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर देख सकते हो। जब आप प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करोगे तो आप वहाँ पर आपको सारे फीस स्ट्रक्चर जो है, मतलब सीट जो अरेंजमेंट है वो आपको मिल जाएगा आपको। उसके बाद फिर D M L T, B M L T, B B A, B S C biomedical science, तो इन सब की यहाँ पर सीट मेंशन है। उम्मीद है आपको सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि फॉर्म भरते वक्त आप कोई भी गलती मत करना। और अगर आप चाहते हो कि आपके यहाँ पर एडमिशन के चांसेस बढ़ जाएँ, यानी आपका यहाँ पर काउंसलिंग मैं कर रहा हूँ आपकी, तो आप मुझे फॉर्म भरने से पहले कॉन्टैक्ट करना। और कॉलेज में अगर आप आकर मिलना चाहते हो तो मैं आपको मिलूँगा, लेकिन जब नहीं मिलूँगा, जब मैं आपको थोड़ा सा बिजी होऊंगा, तो आप जब दीप्सरू में आओगे तो उसके बाद सीधा आप मुझे मैसेज करना, मैं आपको आ, उसके बाद आपको फोर्थ फ्लोर पर आना है। फोर्थ फ्लोर पर ही मेरी क्लासेज होती है, तो वहाँ पर आपको आप आके मिल सकते हो। लेकिन ये नहीं कि अभी मैं मेरी क्लासेस चल रही हैं और आप आके कहते हो भैया मिल लो मुझसे, आप अभी मैं वहाँ से आया हूँ, दिल्ली में यहाँ से आया हूँ, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। पहले आप मैसेज कर देना कि मैं आज आने वाला हूँ, उसके बाद मैं आपको टाइमिंग बता दूंगा कि मेरी क्लासेज कब से कब तक होने वाली है, तभी आप तभी आपको आना है। उसके बाद यहाँ पर यह है कि मैं यहाँ पर रेगुलर वीडियोस बनाने वाला हूँ अब दिपसार के एडमिशन के रिगार्डिंग, यहाँ पर एडमिशन कैसे होगा, क्या प्रोसेस चलेगा, काउंसलिंग कैसे होगी, डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, डॉक्यूमेंट्स में भी काफ़ी ज़्यादा बच्चे गलती करते हैं, डॉक्यूमेंट्स आपको कैसे बनवाने हैं, कैसे डॉक्यूमेंट नहीं बनवाने हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी डाउट होता है छोटे से छोटा, आप मुझे मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। और मैं आपको स्टार्टिंग से लेकर अभी भी बता रहा हूँ कि आपकी काउंसलिंग मैं करवाऊंगा, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो बच्चे काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं कि यहाँ पर एडमिशन नहीं होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर आराम से एडमिशन हो जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।